हेलो सभी दोस्तों को नमस्कार, मैं PRAMOD KUMAR आज फिर आप लोगों के साथ एक प्रश्न डिस्कस करने जा रहा हूं जो इस समय बहुत ही चर्चा में है। तो चलिए प्रश्न को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न संख्या है अस्सी। किस राज्य की लाकाडोंग हल्दी को भौगोलिक संकेत जीआई टैग से सम्मानित किया गया है? तो आपको इसमें बताना है कि जो ये लाकाडोंग हल्दी है वो किस राज्य की है जिसे जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो इसके चार ऑप्शन हैं। ए है मणिपुर, सी है बी है नागालैंड, सी है असम, डी है मेघालय। तो इन चारों में कौन सा सही जवाब है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो इसका जो सही जवाब है वो है मेघालय। ये जो लाकाडोंग हल्दी है ये दुनिया में हल्दी की सबसे अच्छी किस्मों में से एक मानी जाती है। ये जो है मेघालय की लाकाडोंग क्षेत्र में उगाई जाती है, जो लाकाडोंग मेघालय का जो प्रमुख जहाँ पर जनजातियाँ निवास करती हैं, यहाँ पर इस जो है हल्दी की जैविक खेती होती है, ना कि किसी प्रकार के रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है। तो इसलिए ये जो है बहुत उपयोगी और आने वाले समय में जो है सरकार जैविक खेती पर विशेष जोर दे रही है, इसलिए ये जो है बहुत ही उपयोगी हो जाती है, क्योंकि इनमें किसी प्रकार की रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं किया जाता है, सिर्फ जैविक विधि से ही इसे उगाया जाता है। क्योंकि इस हल्दी में जो है कुरकुमिन की मात्रा 6.8 से 7.5 प्रतिशत तक पाई जाती है। ये सभी हल्दियों में मिलने वाली कुरकुमिन की मात्रा से बहुत अधिक है। ये जो है हल्दी को पीला रंग प्रदान करती है और एंटीऑक्सीडेंट विभिन्न प्रकार के रोग जैसे हृदय रोग, अल्जाइमर, cancer आदि के रोकने की क्षमता इसमें पाई जाती है। साथ ही यह sujan को कम करने के लिए, गठिया को ठीक करने के लिए आदि रोगों के उपचार के लिए हल्दी का प्रयोग किया जाता है। तो इन सब रोगों में ये जो हल्दी है बहुत कारगर साबित होती है। तो इसलिए ये जो है चर्चा का विषय बनी हुई है। इसमें लमसम वहाँ के जो असम के चालीस गाँव और डेढ़ लाख से अधिक किसान इससे लाभान्वित होंगे, जो कि इसकी खेती करते हैं। वहाँ के मुख्यमंत्री ने इन सभी को बधाई दी और ये अपने क्षेत्रवासियों को इसके उत्पादन पर ज़ोर देने को कहा, जिससे कि उनकी आय में वृद्धि हो सके। तो ये रहा आज का हमारा वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएँ, जिससे कि हमें पता होता रहे कि आप लोगों को किस तरह का कंटेंट चाहिए। तो पूरा वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।